तमश्कार में उत्रशला यादव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी बाहर जोतर लिंग के अलावा भगवान भोले नाथ के यूँ तो कई देश में प्राचीन और प्रख्याद शिवाले हैं इन में से एक धर्मस्तल ऐसा भी है जहां कर्ज के बोच से दबेश श्योभक्त आराध्ना के लिए आते हैं यही वज़ा है किस मंदिर को रिड्मुक्तेश और महादेव मंदिर कहा जाता है प्रयाग्राच का रिड्मुक्तेश्वर महादेव मंदिर यहां की प्राक्रतिक छटा है निराली मंदिर से जुड़ी है अनोखी मान्निता पुराडों में भी इस मंदिर का है उल्लेक कर्ज से मुक्ती के लिए यहां आते है शिवभक्त जल अभिशेग करने से मिलती है कर्ज से मुक्ती जल और पंचमृत के अभिशेग से खुश होते हैं बाबा सावन के महीने में भगवान शिव की अराधना के लिए ऐसे तो सीवालों में भक्तों की भारी भीड उमरती है लेकिन प्रयाग राज का यमना तट किनारे भोले नाथ भंडारी का ऐसा मंदिर जहां कर्ज से डूबे शिवभक्त खास अराधना के लिए आते हैं जोते लिंक के अलावा भगवान भोले नाथ के यूतु देश में कई प्राजीन और प्रख्यार शिवाले हैं लेकिन प्रयाग राज के प्राजीन वाप प्रसिद्ध शिव मंदिर की विशेस्ता से आप भी परजीत हो यहां का मनकामेश्वर मंदिर लाखों लोगों की आस्था का केंद्र है मुगल बादशा अकबर के किले के निकट यमुना नदी के तट पर स्थित मनकामेश्वर मंदिर में शिव जी अपने विविद रूपों में विद्धमान है मंदिर में भगवान शिव के अलावा सिधेश्वर और रिड मुक्तेश्वर महादेव का शिवलिंग भी विराजमान है ये धर्न स्थल ऐसा भी है जहां लोग कर्ज की बोच से दबे शिवभक्त अरातना के लिए आते हैं यही वज़े है कि इस मंदिर को रिड मुक्तेश्वर मंदिर कहा जाता है प्रयाग राज के यमुना तट पर रिड मुक्तेश्वर के नाम से मशूर भगवान शिव के शिवाले का उलेक पुराडों में भी मिलता है और यही वज़े है कि सावन के महीने में यहां करज से मुक्ती के लिए शिवभक्त खीचे चले आते हैं पाप से मुक्त हो जाता है रिड मुक्तेशर महराज की ऐसी किरपा बनी रहती है कि जो पूजा पाड करता अर्चना करता उसका कर्ज से डूबा हुआ ब्याक्त बेरजगार ब्याक्ति कष्ट इसके दूर करते हैं सदेव शंकर मगवान उसकी मनोकामना पूरा करते हैं सावन के महीने में भगवानशिक की अराधना के लिए वैसे तो सभी शिवालियों में भक्तों की भारी भीड उमरती हैं लेकिन संगम नगरी प्रयाग राज में यमुना किनारे स्थित भोले भंटारी के इस मंदिर में रिड से मुक्ती पाने के लिए भोले के भक्त अराधना करते हैं धर्म नगरी कहे जाने वाली संगम नगरी में यमुना किनारे मनका मेश्वर मंदिर के परिसर में रिड मुक्तेश्वर महादेव के नाम से फिराजते हैं आप एक जो मत्स पुराण और कुर्म पुराण में और प्रियाग महत्त में इसकंद पुराण में भी यह चार पुराणों के द्वारा जाना जाता है कि अच्छे पटके समी पस्षिम तर परेग्रुन मुक्तेश्वर नाम का तीर्थ में जो भी हस्नान करके रिड मुक्तेश् भग्वान का जलाविश्च ड करता है कि तीन प्रकास से अरुनं से मुट्वेश्च प्राप्ति करता है कि यह पार रेंट मुक्तेश्वर यानि कर्च से मुख्ति दिलाने वाल है मानिता ये है कि यहां दर्शन पूजन और जलाबिशेक करने से श्रधालों की हर मनुकामना की पूर्ती होती है और कर्ज से मुक्ती मिलती है कहा जाता है कि यहां आकर जिसने भी महादेव का दर्शन प्राप्त कर लिया वो हर चिंता से मुक्त हो जाता है सावन के महीने पर यहां श्रीव भक्तो का हुजोम उमरता है मंदिर के प्रधान पुझारी श्री धराणनजी बताते हैं प्र्याग्राज के दक्षिर में और यमुना के उत्तर में जो स्थान है वो रिड़ प्रमोचिन है इस इस्थान पर पूर्णिमा के दिन्या श्रमन मास में यमुना में स्नान करके जला अभिशेक, रुद्रा अभिशेक, पूजन अर्चन करने से सारे रड़ खतम हो जाते हैं मनकामिस और मंदर इस्थान की जहां तक बात करें तो इनके ही परिशर में रिण मोचन मंदर है रिण मोचन का ऐसा विधान आया है पदम पुरान में कि प्रियाक के दक्षिन में और यमना के उत्तर में जो इस्थान है वो रिण पर मोचन है और उस इस्थान पर पूनमा के दिन या सावन के मास में कभी भी इसनान करने से इसनान करके यमना में और पिर उनका जलावी सेक करें रुद्रावी सेक करें तो जो रिन होते हैं हमारे जीवन के जैसे लोग पैसे का ही रिन मानते हैं पर वो भी एक रिण है और माता का रिण भी होता है पिता का रिण भी होता है भाई के रिण भी होते हैं और जो कर्ज अगर हमारे जीवन में कभी हम किसी का ले लेते हैं और किसी कारण नहीं चुका पाते हैं तो उनका जलाविशेख करने से उस रिण से मुक्ति मिलती है ऐसा पूजन अर्जन करने से उस रिड से मुक्ति मिलती है ऐसा पद्म पूराण में उलेख आता है यही वज़े है कि श्रवन मास में दूरदराद से श्रधालू यहां पर आकर भोले बाबा का पूजन अर्जन और जलाबिशेख करते है भक्तों का कहना है कि कर्च में डूबे लोग इस मंदिर में भगवान रिड मुक्तेश्वर की शरण में ये उमीद लेकर आते हैं कि उनका भी रिड रिड मुक्तेश्वर महादेव की दया से उतर जाएगा श्रद्धालू कहते हैं कि जो भी श्रद्धा भाव से रिड मुक्तेश्वर पर जलाबिशेग पूझे नर्चन करता है उसका इस जन्मी के साथ साथ साथो जन्मी के पाप और रिड से मुक्ति मिल जाती है भूले नाथ अपने भक्तों पर क्रपा बरसाते हैं और अपने सच्चे भक्तों पर हमेशा दयाल रहते हैं तो आप भी इस मंदिर में आकर दर्शन करके मुक्ष की प्राप्टी कर सकते हैं हमारे से रिपोर्ट में इतना ही देखते रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार